प्रदूषण का स्तर दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, जिसके कारण लोगों को बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन आजकल बदलते लाइफस्टाइल के कारण लोग पौष्टिक भोजन का सेवन नहीं कर पा रहे, जिससे लोगों को diabetes जैसी गंभीर बीमारी हो रही है, जिसके कारण diabetes से ग्रसित लोगों को खाने पीने का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है। लेकिन आपको बता दें कि आप अपने diabetes को कम करने के लिए अपने घर में पेड़ पौधे भी लगा सकते हैं, जिससे आपके घर की खूबसूरती बढ़ने के साथ साथ आपका diabetes भी कंट्रोल होगा। आइए आपको बताते हैं उन खास पौधों के बारे में। नंबर वन, curry patta. करी पत्ते का पौधा आपकी सेहत के लिए बेहद ही फायदेमंद होता है। साथ ही आप इसे अपने घर के बगिया में भी लगा सकते हैं। जी हाँ, diabetes को कंट्रोल करने के लिए आप करी के पाँच छः पत्ते को तोड़कर रोज़ सुबह खा लें, इससे आपका diabetes कंट्रोल रहेगा। नंबर टू, dhaniya. dhaniya के पत्तों का हम खाने में इस्तेमाल करते हैं, जिससे स्वाद भी बढ़ता है। वहीं अगर आप dhaniya का सेवन रोज करेंगे तो इससे आपका diabetes कंट्रोल रहेगा। नंबर थ्री, tulsi. वैसे तो हर घर में tulsi ka paudha पाया जाता है। tulsi घर में लगाने से घर में कीटाणु और नकारात्मक ऊर्जा नहीं आती। साथ ही अगर आप रोज़ सुबह tulsi के पाँच सात पत्ते खाएंगे तो इससे आपका ब्लड शुगर ठीक रहेगा। साथ ही आप और बीमारियों से भी बचे रहेंगे। नंबर फोर, sadabahar. sadabahar का पौधा घर की खूबसूरती में चार चांद लगाता है, तो वहीं sadabahar का पौधा आपके ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है। अगर आप रोज़ सुबह इसकी चार पांच पत्तियों को चबाकर उसके बाद उस रस को चूसेंगे तो आपकी diabetes कंट्रोल रहेगी। नंबर फाइव, neem. neem बहुत सी बीमारियों में कारगर साबित होता है। साथ ही neem diabetes मरीजों के लिए रामबाण औषधि भी मानी जाती है। Next nine health cure index से रानी की रिपोर्ट।